गोड़ा में किसकी लहर है निशिकांत दूबे या फिर परदीप या फिर कोई और दूबे जी लेकिन 15 सालों में जमीन पर कभी धरातल पर उतर के उन्होंने कोई काम नहीं किया भई गोड़ा के लोग हम क्या सकते हैं गोड़ा लोग सवाके 85 परसेंट लोग होंगे हम जैसे लोग जो आज तक आमने सामने सीकांत दूबे जी को नहीं देखें हैं अरे भाई ह हवावाई सांसद उनको लोग कहते हैं तो ऐसी ही नहीं कहते हैं लोग किसी गाउं में जाते नहीं हैं कोई जो अस्थानिय मुद्दा होता है लोगों का कोई मुद्दा पर वह आज तक काम ही नहीं किये एक चीज यहां पर रोकूंगा मैं आपको रुणी सिकांत दूबे जा सत्त थे यहां से लालू यादब जी केंदर में रेल मंत्री था मैं असपश्ट आपके चैनल के माध्यम से बता देना चाहता हूं कि केवल नारियल फोड़ देने से किसी के माते पर ठपा लगा करके और आप जूट कर धिंडोरा पीट करके कहिएगा कि गोड़ा को मैंने रेल यादब जी थे तब फुरकान अनसारी ने पिर पैती तो गोड़ा रेल लाइन की पूरी हजडिया होते वे उन्होंने मांग क्या था यह कौन सी बड़ी बात है तो वही लोग पीट रहे हैं इंडोरा तो वह तो पीटेंगे जो वह तो बढ़का जुठा पाटी तो बात कर देने से केवल हो जाएगा अगर आप बात कर रहे हैं तो बड़े पुझी पतियों के लिए तो अगर वह यह कह रहा है तो उनको यह समझाए ना कि आपने आप पावर प्लांट गोड़ा में अगर लगाया तो दूबएजी से सवाल पूछना चाहिए यह भाजपा क अगर प्राइरिटी प्राथमिकता तो पहले आप देंगे ना लोकलिटी को लेकिन गोड़ा की कितने लोगों को रोजपा के लोग अगर प्लांट लगा दिये गौतम अड़ानी जी निसिकान दूबएजी का दोस्त है भाजपा का फिरांसर है एक नंबर का वो तो अपनी पुझी पति यहां किसानों की जमीन को हड़पी गई लूटी गई यहां के अस्थानी नेता परदी प्यादब जी छे महिना तक जेल मेरे भाई उन्होंने जनता के लिए लड़ाई लड़ी ओने पोने दाम में किसानों की जमीन हडपी गई जब वो लड़ाई लड़ रहे बड़ी आंदोलन जन आंदोलन हो रहा था तो बाचपा की सरकार थी यहां पे रगुवर्डास की केंद्रे में बीजेपी की सरकार थी आदरनिये नेता परदी प्यादब जी को जन्यायक है जनसेवक जमीन से जुड़ा हुआ हुआ नेता है उनको जेल में डाल देने का काम किया लेकिन फिर भी पर्दी प्यादब जी अपनी होसला को कभी डिगाये नहीं कि भी पीछे नहीं हटे और अपनी आवाज को बिधान सवा में बहुत मुस्तेदी के साथ सड़क से सदन तक लड़ते रहे अंतते सरकार को इतनी करनी पड़ी कि जमीन की रेट को उनको तीन ग बात की हैं भाजपावाले से कि जारखंड भाई मैं आपको बताओं कि 38 स्टेट में पूरी पूरी हिंदुस्तान के अंदर सबसे ज्यादा अगर अमीर कोई राज है सरकार अगर केंद्र सरकार को सबसे ज्यादा कोई अगर पैसा इंकम टेक्स देती है तो राजी के ही सबसे ज़ादा नौजवान मजदूरी करने के लिए उत्तर प्रदेश दिल्ली गोवा पंजाब हर्याना जा रहा है और भाई आप अपने घरों में बहुत अमीर है और आप मजदूरी करने के लिए बाहर जा रहे है इसका मतलब आपके घरोंने किसी ने मिलके लूटा है चोदे लोग सवाय जारखंड में बारे सानसद बाहरी है हमारे जारखंड की एक हजार कडो रुपईया केंद्र सरकार ने रोक के रखा है उस पर कोई बोलने वाला नहीं केवल एक सानसद राज महल का बीजय हास्दा जी जारखंड मुक्ती मोर्चा पार्टी से जब जी जब कोई कूरसी बेचने वाले लोग आते हैं ना कपड़ा बेचने वाला आता है ना तो पहले वो भी 400-500 ये 1000 की बात करता है लाश्ट में ओने पोने दाम में देके उनको जाना पड़ता है तो केवल दींग हांकने से नहीं होगा पूरे देश में मोधी लहर नहीं है इस कार मुद्दे की लहर है लोग विकास खोचता है राममंदीर बना देने से देश का विकास नहीं हो गया है कुछ सुनने वाले लोगों को बुरा लगेगा लेकिन माफ कीजिएगा इस देश में जब कोरोना काल आई थी मेरे मित्रो तो आप याद कीजिएगा देखने वाले डॉक्टर कामा रहा था मानपता कामा रहा था लेकिन भाचपावला मुझे बता है कि जिस आप हिंदू मुसल्मानों की राजनित करते हैं जिस मंदिर मस्जिद की राजनित करते हैं उस मंदिर मस्जिद ने कभी किसी को मुसिबतों में काम दिया है क्या आज कहां पूरे देश में कहीं मंदिर के नाम पे चुनाओ नहीं हो रहा है कोई पाकिस्तान के नाम पे चुनाओ नहीं हो रहा है जनता बेखुप तो बनाया गया लेकिन अब भारत की जनता जाक चुकी है जिसमें हमारा गोड़ा भी एक भारत का अभी नांग है गोड़ा की जनता भी जाग चुकी है और गाउं गाउं दुबे जी से सवाल लोग पूछने लगे कि 15 सालों में आपने क्या क्या आपको एक बात चैनल के माध्यम से बताना चाहूंगा जब परदीप यादब के टिकट का घोस्तना भी नहीं हुआता निसिग करता गाउं गाउं जाकर के बवा रहे हैं चोखट पर के चोखट पर और हाँ भी के तरह भोट मांग रहे हैं चुके वो जान रहे हैं कि हमारी कमजोरी को जनता समझ चुकी है जनता को हवाई जहाज नहीं चाहिए जनता को भाई सडक चाहिए बिजली चाहिए पानी चाहि इन मुद्दों पे तो निसी कांत ने कभी बात नहीं किया है, कभी कोई बता दे कि एक भी लोगों को उन्होंने रोजगार देने का काम क्या है, एक कुछ भी ही तो हमको भाजपा वाला गिना दे हमारे सामने, डिवेट कर दे, अगर सच मुछ में अगर वो मुझे डिवेट म मैं भी मानता हूं, मैं अगर अपने यहां गोड़ा में हूं, तो राम भगवान कहता है, मन में चंगा तो कठोती में गंगा, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं, यह जो हला कर रहा है भाजपा वाला, खमने राम को लाया है, हमने तो अब तक सुना था कि राम दुनिया में इंसान को लाएं, चुके भगवान लाता है, और यह इंसान को कितनी आउकात और हिम्मत हो गई भाई, कि यह राम को लेते आए, राम इतने दिने उसे कहां थे, हमको यह बताने का काम करें तो, भगवान स्वते इंसान को दुनिया में लाता है, और यह इंसान भाजपा वाला कह र दूंगा उनसे पूछे की रोजगार कहां गया जिस मोधी जी ने कहा था कि मेकाला धिल लाकर के 15 लाक वापस दूंगा क्या वो चुनाभी जुमला था अमित साजी बताए इन चीजों को परदान मंतरी जी बताए इस चीजों को निसी कांद के पास जबाब है तो वो बताए इन चीजों को कि गोड़ा के कितने लोगों को आपने रोजगार दिया जारखंडियों के हितों में आपने कितने सोचा जारखंड के नोजवानों के आप मतलब गौ को माता मानते हैं और आप बीब कंपनी से चंदा लेते हैं ये तो जगजाई रिवाय उजागर हुआ जबाब देना चाहिए भारतिये जंता पार्टी के सिर्सनेताओं को चुलू भर पानी में डूप करके मर जाना चाहिए लोगों में गौ माता के नाम पर र को आगे करने के लिए लोग कुछ भी कर ले ये बात मांझाये ये पूरे देश में के बल गोड़ड़ा जिसमें मनता मूलक, संता मूलक, बराबरी का अधिकार सबको दर्जा दिया है, आरक्षन दिया है, और आप संबिधान बदलने की बात कर रहे हैं, वो तो मनुई स्मिर्थी को मानने वाले लोग है, भारती जंता पाटी के लोग, आपको मैं वदाना चाहता हूँ आपके चैन की बलिदानी दी है, तब हमें हिंदुस्तान आजाद मिला, और ये आज हमारे देश में एक अंग्रेज चला गया, ये काला अंग्रेज हमारे देश में हमारे उपर सोसन कर रहा है, भाई मैं कहना चाहता हूँ कि गोड़डा लोग सवा के साथ साथ, पूरे देश में मांग है कि भारतिय जनता पार्टी की सरकार को कैसे बदला जाए, और इस बार मुझे विश्वास है कि जो 400 कनारा दे रहा है, वो 200 भी पार्क नहीं कर पाएंगे, ये मैं आपके चैनल के माध्यम से, और रिकॉर्ड कह रहा हूँ कि भारतिय जनता पार्टी के बहकावे में मत आन है, आप रोजगार की बात कीजिए, वो धर्म की बात करेंगा, आप रोजगार की बात कीजिए, धर्म की रक्षा हम कर लेंगे, भगवान मेरी रक्षा खुद करेंगे, मुझको कोई आउकात नहीं हम इनसानों को कि हम भगवान की रक्षा कर पाएं, भगवान हमारी खुद करेंगे और जब राम की आइडियोलोजी पर भारतिय जंता पार्टी के लोग चलने की बात कर रहे हैं तो राम तो सबको साथ ले करके चले थे वाई राम की थ्यास क्या है राम के वारे में अगर एक कालपनी कथा भी है या जो भी है उनको अगर मानते हैं तो राम के अबबद करके सुग्रीभ को नहीं दिलाया और बि जितने भी इस रास्ते में आपने देखा रावन एज लेशन को इनसाब दिलाया रावन के बद करके उनको लंका का JR करके राजा बनाया लेकिन बारत्यीय जनता पाठी में सारा बलतकारी लोग, सारा घुनडा लोग, सारा हम आपका लोग फूरे देश में विपक्ष के नेताओं के घर आप E.D. भेज रहे हैं, C.B.I. बेज रहे हैं, इंकम टेक्स बेज रहे हैं, लेकिन बाजपा के एक भी नेता के घर पे E.D.B. और C.B.I. और साथ-सथ पूरे देश में बदलाओं की बयार हैं, और जहां तक गोड़ा की बात करते हैं, तो गोड़ा के मुद्धेपे मैं बताना चाहता हूं कि इस बार कांग्रेस माहा गडबंदर समर्थित परतियासी, जो कांग्रेस चाप का कंडिडेट, कांग्रेस पार्टी का कंडिडेट, मा गडवंदन के समर्थित परतियासी आदर निया, पर्दी प्यादब जी है, एक जमीनी नेता है, हमेशा से जारखंड के जल जंगल जमीन, सिक्छा स्वास्त रोजगार के लिए लड़ा है, और इस नेताओं से नहीं, कि नंबर खोजने के बाद भी पता ना चले, और मिल जाये तो पता चले कि मैं दिल्ली में हूँ, ऐसा नेता गोड़ा को नहीं चाहिए, पंद्रे सालों से गोड़ा के लोगों को लूटा है, इस बार गोड़ा के लोगों ने हिसाब किताब अपना बरा ने की लड़ाई है, निर्दोस उनको सलाखों के पीछे, जाकर के साजी सन उनको धकेल दिया है, आरवीन केजरिवाल दिल्ली में बैतरिन काम कर रहे थे, आम आदमीं पाटी का मुख्या, भारतिये जनता पाटी को जब उनकी डर सरताने लगे, तो उनको जाकर के सलाखों क नीचे बंद कर दिया, मैं बताना चाहता हूं मेरे मोहतरम बुजुर्गों दोस्तों नोजबान सात्यों कि आप ऐसे ऐसे लोगों के फिर में न पढ़े हैं, ऐसे लोगों को करारा जबाब दे, भारतिये जनता पाटी को इस देश से उखाड करके फेकना ये भारत के लिए भारती संसिकृरिती के लिए, भारत की मानपता के लिए, विकास के लिए कलियानकारी होगा, और ये आम जंता इस बातों को समझ रही, जितना भी छोटा-छोटा काष्ट के लोगों को दलीत, मादलीत को बर्गलाया जाता है, आज तक बताए कि उनके भलाई के लिए कुछ मद्यपरदेश में एक भाजपा के निता ने दलिटों के चेहरा पर पीसाब कुछ अथ OSC. अधर आदमादेश है। दलिटों को मंदिर घूस ने डिया जाता है, दलिटों को सुद्रमान आजober जाता है। हिंदू सब्द का मतलब क्या हुता चॉर आ गियां ऐंदू सब्द का सनातन होता है सनातन का मतलब सचा होता.. भारतिय जन्टा पार्टी के लोग तो दलीपों को हिंदू मांता ही नहीं .. लेकिन चुनाओ आता है, तो भाई उनको पता नहीं कौन सा इंजेक्सन दे देता है, हमें लगता है कि ऐसा कुछ ने इस बार सब लोग समझ रहे हैं, छोटा-छोटा लोग भी समझ रहे हैं, कि हमारे संविधान को जलाने वाला कोई और नहीं, बलके यह RSS, यह BJP के लोग ही संविधान को जलाने वाले लोग है, इसलिए इस बार पूरी लोगों ने मिजाज बना लिया है, गोड़ा लोग सभा के छेत्रों में, जब मैं घूमता हूँ, अभी पिछले दिनों में पूर्निया में था चुनाओ में, जिस तरह लोगों ने सेकुलरिजम के नाम पे, एक नैशनल फिगर पपू यादप को वोट देने का काम क्या, लोगों ने देखा कि नहीं इनकी विचार किया है, इनका काम क्या है, विचारे ने काम किया था, उसतरह लोगों को काम करने वाला नेता चाहिए, और यह भी नहीं कहते हैं, कि आस्थानिये बना में चुनाओन बात होनी चाहिए कि हमारा देश सबसे हमारे देशों में जारखंड सबसे अमीर राज्य होने के बाप जुद भी यहां का नौजवान पलायन क्यों कर रहा है अपना बीबी बालवच्चा को छोड़ करके मजदूरी क्यों कर रहा है आपको पता है जब लोगड़ान हुआ था इन को जबकि यहां नंट्रांस्प्रेवूल जमीन है एस्विटी एक्ट लगा हुआ है लेकिन फिर भी रगुवर्दास जी ने बड़े-बड़े कमपनियों को मोटा रकम लेकर के जमीन बेचने का काम क्या है इस बार गोड़डा लोग सभा में अगर लहर किसी का है तो मह गडवंधन का लहर है चुके लोगों ने थाना है कि हमने कैंद्र में जाकर के आदर्नियर राहुल गांदी जी जो उनकी सोच है आदर्नियर नेता पिर्यंका गांदी जी आदर्नियर नेता लालू यादब जी आदर्नियर नेता दिपांकर भटाचारिय जी आदर्नियर दि झाल झाल